हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel geotech tutorial के एक और नए वीडियो में। मैं हूं एहतदा आलम। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे भारत की प्राकृतिक वनस्पति के बारे में। तो जानते हैं कि सबसे पहले कि प्राकृतिक वनस्पति किसे कहते हैं। तो प्राकृतिक वनस्पति का अर्थ होता है पृथ्वी पर पाए जाने वाले सभी वनस्पति, ठीक है, जो प्राकृतिक कारणों से विकसित हुए। इसका अर्थ ये हुआ कि पृथ्वी पर जितने भी तरह के घास फूस पेड़ पौधे पाए जाते हैं और वो मानव के हस्तक्षेप के बिना वो विकसित हुए हैं, उसे क्या बोलते हैं, प्राकृतिक वनस्पति बोला जाता है, ठीक है। इसे हरा सोना के नाम से भी जाना जाता है। क्या? हरा सोना, ठीक है। तो पर्यावरणविदों के अनुसार, ठीक है, कहा जाता है कि किसी भी प्रदेश की प्राकृतिक संतुलन के लिए कम से कम 33% भाग पर, ठीक है, 33% भाग पर क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। पर दुर्भाग्य यह है कि हमारे भारत में सिर्फ और सिर्फ कितना, 21.55% भाग पर वन पाए जाते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि भारत के प्राकृतिक वनस्पतियां जो पाई जाती हैं उन्हें कितने तरह के की वनस्पतियां पाई जाती हैं, उन सब के बारे में जानते हैं। तो भारत में बेसिकली छह तरह की वनस्पतियां पाई जाती है, जिसका बांटा गया है वो क्या क्या है, उष्ण उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, जिसे ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट बोला जाता है। दूसरा है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती अथवा मानसूनी वन, ठीक है, यानी ट्रॉपिकल डेसिडुअल और मानसून फॉरेस्ट, ठीक है। उष्णकटिबंधीय शुष्क वन यानी कि ट्रॉपिकल ड्राई फॉरेस्ट। उसके बाद है मरुस्थलीय वन यानी कि एरिड फॉरेस्ट। उसके बाद है डेल्टाई वन यानी कि डेल्टा फॉरेस्ट। उसके बाद है पर्वतीय वन यानी कि माउंटेन फॉरेस्ट। तो आइए इन सब के बारे में, ठीक है, डिटेल्स से जानते हैं कि ये किन किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं और इनकी क्या क्या विशेषताएं हैं। तो सबसे पहले है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, ठीक है। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन जो है ये उन क्षेत्रों में पाया जाता है जहां पे तापमान जो है कितना 24 डिग्री के करीब रहता है और वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है, ठीक है। और ह्यूमिडिटी जो है वो लगभग 70% या उससे ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। तो कहाँ कहाँ पे क्या हो, इनकी विशेषता क्या है कि 24 डिग्री से 24 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा टेम्परेचर होना चाहिए, 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा वर्षा होना चाहिए और ह्यूमिडिटी कितना होना चाहिए, 70% या उससे ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। तो अधिक जब वर्षा होगी, ठीक है, तो उस कारण क्या हो जाते हैं, यहाँ के वन जो पाए जाते हैं वो बहुत सघन वन पाए जाते हैं, ठीक है। मतलब सघन का मतलब बहुत ज़्यादा घने वन पाए जाते हैं। इन क्षेत्रों में अलग अलग तरह के वन पाए जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि इन वनों में, ठीक है, अलग अलग तरह के पेड़ पौधे पाए गए। जब अलग अलग तरह के पेड़ पौधे पाए जाते हैं तो सबका जो पत्ता झड़ने का टाइम होता है यानी पतझड़ का जो काल होता है वो अलग अलग होता है, जिसके कारण क्या होता है कि ये पेड़, ये वन जो होते हैं वो हमेशा ऐसा लगता है कि ये मतलब हमेशा हरा भरा है। इसी कारण इसको क्या बोलते हैं, सदाबहार वन, हमेशा सदाबहार की तरह रहता है, ठीक है। इसका पतझड़ का काल जो होता है क्या होता है, अलग अलग होता है, इसीलिए ये हर समय क्या होता है, वन हरा भरा रहता है।
तो इनके महत्वपूर्ण पेड़ कौन कौन से पेड़ पाए जाते हैं? इसमें रबर, मोहगनी, एबोनी, नारियल, बांस, सिंकोना, बेंत, आयरनवुड आदि वृक्ष इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। और ये इनका विस्तार कहाँ कहाँ पे है? ये मुख्यतः अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिमी घाट तटीय मैदान पर ये सब क्या है, पाए जाते हैं, ठीक है। तो आइए मैप में देख लेते हैं। ये है सदाबहार वन, ठीक है। तो ये एरिया जो है, ये पूरा सब ये एरिया जो देख रहे हैं आप, ये क्या है, ये, ठीक है, इन सब जगह पे वर्षा अत्यधिक होती है, जिनके कारण इन क्षेत्रों में कौन सा वन पाए जाते हैं, ठीक है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, ठीक है। अगर इसका क्षेत्रफल देखें तो ये कितने क्षेत्रफल में है, तो ये टोटल 46 लाख हेक्टेयर भूमि पर इसका विस्तार पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती या मानसूनी वन, ठीक है, जिसको पतझड़ वन भी बोला जाता है। ये वन कहाँ पे पाए जाते हैं? तो जहाँ पे 100 से 200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है उन क्षेत्रों में ये पाए जाते हैं, ठीक है। इसका विस्तार की बात अगर करें तो ये कहाँ है? मध्य और निचली गंगा घाटी, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल के कुछ भागों में इसका विस्तार पाया जाता है, ठीक है। तो ये पेड़ क्या होते हैं कि ग्रीष्म ऋतु में, मतलब गर्मी के की ऋतु आते ही क्या करती है कि अपने पत्तियों को क्या करती है, ठीक है, गिरा देती है, इसलिए ये पतझड़ वन कहलाते हैं, ठीक है। ये मैप में जो आप देख रहे हैं ये पूरा एरिया जो है, ये पूरा एरिया पतझड़ वन का है, ठीक है। ये पूरा एरिया क्या है, पतझड़ वन पाए जाते हैं इस सब पूरे एरिया में, ठीक है। इसमें इसकी मुख्य जो पेड़ है वो कौन कौन से हैं? साल, सागवान, शीशम, चंदन, आम आदि के वृक्ष इसमें पाए जाते हैं। ये वृक्ष जो होते हैं ये बहुत ही ज्यादा, मतलब क्या बोलते हैं उसको, आर्थिक दृष्टि से ये ये पेड़, ये वन बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है। उसके बाद है उष्णकटिबंधीय शुष्क वन, ठीक है। ये उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वार्षिक वर्षा जो होती है कितना, 50 से 100 सेंटीमीटर होती है, ठीक है, और तापमान 24 डिग्री के करीब रहता है। इन क्षेत्रों में क्या होता है कि वर्षा ऋतु में जो वर्षा होती है वो वर्षा का अभाव पाया जाता है, कम वर्षा होती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ पेड़ पौधे का जो है वो समुचित विकास नहीं हो पाता है, ठीक है। तो ये क्षेत्र कौन कौन सा है? ये महाराष्ट्र है, आंध्र प्रदेश है, कर्नाटक है, तमिलनाडु है के अधिकांश भाग, तमिलनाडु का अधिकांश भाग, उसके पश्चिमी तथा उत्तरी मध्य प्रदेश, पूर्वी राजस्थान, उत्तर प्रदेश का दक्षिणी पश्चिमी भाग, हरियाणा, ये सब एरिया जो है ये किसका है? उष्णकटिबंधीय शुष्क वन का है। इनमें जो मुख्य वृक्ष पाए जाते हैं वो कौन कौन से हैं? वो शीशम है, बबूल है, कीकड़ है, चंदन है, सिरस है, आम है और महुआ है, ठीक है। ये सब चीज कहाँ पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय शुष्क वन में पाए जाते हैं। उसके बाद है मरुस्थलीय वन, ठीक है। ये कहाँ पे पाए जाते हैं? जहाँ वार्षिक वर्षा जो होती है 50 सेंटीमीटर से कम होती है और तापमान जो है 24 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक होता है, ठीक है। तो ये मरुस्थल, भारत का जो मरुस्थलीय क्षेत्र है उन क्षेत्रों में इनका विस्तार पाया जाता है, ठीक है। ये जनरली कहाँ है? राजस्थान, ठीक है, और दक्षिणी पश्चिमी पंजाब और दक्षिणी पश्चिमी हरियाणा। तो ये वाला जो क्षेत्र है ये किसका क्षेत्र है? ये मरुस्थलीय वन का क्षेत्र है, ठीक है। इसमें कौन कौन से पेड़ पौधे पाए जाते हैं? तो बबूल, कीकर, खजूर, नागफनी और कटीले झाड़ियां यहाँ पर पाई जाती है, ठीक है। इस प्रकार के वन का विस्तार जो है वो राजस्थान के पश्चिमी भाग में, जो राजस्थान है ये उसका पश्चिमी भाग जो है वहां पे ये ये वन पाए जाते हैं। उसके बाद है डेल्टाई वन। डेल्टाई वन को मैंग्रोव वन या स्वेम्पी या टाइडल फॉरेस्ट, ये तीन अन्य नाम से भी ये जाने जाते हैं, ठीक है। इस ये इसका विस्तार जो जनरली हुआ है वो किससे हुआ है? गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी आदि नदियों का जो डेल्टाई क्षेत्र है वहां पे इसका विस्तार हुआ है, इसलिए इसे क्या बोलते हैं? डेल्टाई वन भी कहते हैं। सबसे महत्वपूर्ण जो जो डेल्टाई वन है वो कहाँ पे पाया जाता है? गंगा ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टा है, ठीक है, ये गंगा ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टा है वहां पे पाया जाता है, ठीक है। वहां पे सुंदरी नाम सुंदरी नाम का एक वृक्ष पाया जाता है, जिसके वजह से उस एरिया को क्या बोलते हैं? सुंदरवन का डेल्टा बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद है पर्वतीय वन, ठीक है। पर्वतीय पर्वतीय वन जो है कहाँ होती है? वो हिमालय पर्वत क्षेत्र में पाई जाती है, ठीक है। हिमालय के ढाल पर, ठीक, अलग अलग ऊंचाई पर अनेक प्रकार के वनस्पति देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इसे दो वर्गों में बांटा गया है, पूर्वी हिमालय और पश्चिमी हिमालय के वन, ठीक है। पूर्वी हिमालय में अलग ऊंचाई पे वन पाए जाते हैं, पश्चिमी हिमालय में अलग ऊंचाई पे वन पाए जाते हैं, ठीक है। तो पूर्वी हिमालय में अगर हम देखें, ठीक है, तो इन्हें अगर हम बांटते हैं तो 4500 मीटर के ऊपर जो भी होते हैं, ठीक है, वो हमेशा बर्फ से ढके होते हैं, इसलिए उसको क्या बोलते हैं? आइस कैप, ठीक है। ये हमेशा बर्फ से घिरे होते हैं, ठीक है। 45 आइस कैप और जो 4500 मीटर के बीच का जो एरिया होता है उसको क्या बोलते हैं? स्नो लाइन, ठीक है। मतलब स्नो लाइन के ऊपर जो है हमेशा बर्फ से ढकी रहती है, उसके नीचे ही किसी भी प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। तो 1200 मीटर तक जो होती है वो अर्ध सदाबहार वन पाई जाती है, ठीक है। 1200 से ऊपर 2400 तक सघन सदाबहार वन पाए जाते हैं, ठीक है। और 2400 से 3600 फीट के मीटर की ऊंचाई पर कोनधारी वन पाए जाते हैं। उस कोनधारी वन में ठीक है, ओक, बर्फ, फर, ये सब आदि, पाइन, ये सब चीजें पाई जाती है। उसके ऊपर जो है पर्वतीय घास फूस पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद है पश्चिमी हिमालय के वन। पश्चिमी हिमालय में सब ये जो है इसकी ऊंचाई मतलब पेड़ पौधे जो सघन सदाबहार वन जो पाए जाते हैं वो 900 मीटर तक पाए जाते हैं, ठीक है। 900 मीटर से ऊपर 1800 मीटर तक, ठीक है, अर्ध सदाबहार वन पाए जाते हैं। 18 मीटर से 1800 मीटर से 3600 मीटर तक का जो है उसमें कौन से वन पाए जाते हैं? उसमें कोनधारी वन जिसमें ओक, फर, पाइन आदि पाए जाते हैं, ठीक। 4500 मीटर 3600 से 4500 मीटर के बीच, ठीक है, पर्वतीय घास फूस जो होता है वो पाए जाते हैं पर, और 4500 से ऊपर जो है हमेशा क्या होती है, बर्फ से ढकी रहती है और इसे आइस कैप बोला जाता है।
तो ये था आज का हमारा वीडियो। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आप अगर हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। धन्यवाद।